Hello everyone, welcome to easy for study. देखो, आज ये वीडियो बनाने का पीछे मेन रीज़न ये था कि अनरिजर्व जो कैटेगरी है, ठीक है, अनरिजर्व कैटेगरी जो है उसमें टोटल मार्क्स लाना है आपको 532 रिटर्न में, 532 लाना है आपको रिटर्न में, और टोटल मार्क्स आपको लाना है, अनरिजर्व की ही बात कर रहे हैं हम, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप कैटेगरी में चले जाएं, कैटेगरी में आप नहीं रखिएगा टारगेट, पहले बता रहे हैं। कैटेगरी में टारगेट इसलिए नहीं रखिएगा क्योंकि कैटेगरी का टारगेट रखिएगा और पता चला एक आध नंबर के चक्कर में बाउंड्री पे रहे तो पता चला कहीं और। समझ रहे हैं मेरी बात को कि नहीं? तो थोड़ा समझिएगा। जो टोटल मार्क्स होगा वो आपका पाँच सौ, छः सौ तैंतीस मार्क्स अप्रॉक्स, ये इस बार का है सिक्स, सेवन टू टेन जेपीएससी में 633 मार्क्स आपको टोटल लाना है अनरिजर्व कैटेगरी में विथ इंटरव्यू। रिटर्न में आना है आपका 532, ठीक है, अनरिजर्व में। तो मेरा ये वीडियो बनाने का मेन मकसद ये था कि आपको इसको टारगेट करना है, ऐसा नहीं कि आपको अपना कोशिश करना है कि बी सी वन में कितना आया, बी सी टू में कितना आया, उसके बाद एस टी, एस सी और ओ बी सी का कहानी क्या है, और ये वाला प्रॉब्लम अगर लेके चलेंगे तो आपका ये बर्बाद कर देगा। कहीं ना कहीं ये मेरा चौपट किया है। पीटी में भी मेरा हालत यहाँ ख़राब हुआ था और मेंस में भी हालत पूरा ख़राब हो गया, फेल कर गए। ध्यान रखिएगा, ये मैं गर्व से इसलिए बोलता हूँ क्योंकि मैंने एक्सेप्ट किया कि हाँ मैं फेल्योर हूँ, पर फेल्योर के साथ एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि मैं उठ करके और उसके बाद फिर से लड़ रहा हूँ। आपको यही काम करना है, आपको फेल्योर का हमको नहीं टैग देना है। आप कोशिश करिए कि ये वाला टारगेट को अचीव करें, ये वाला जो मार्क्स है ना इसको आप कोशिश करिए कि वहाँ तक पहुँचे। हम लोग इस पे काम कर रहे हैं, आप जाइए वीडियो में, आप कोशिश करिए कि जो जो आपको हम टॉपिक वाइज आपको दिए हैं, पढ़ाए हैं, उसको आप ठीक ढंग से वॉच करिए और ठीक ढंग से हम ये वर्ड यूज़ कर रहे हैं। ऐसा नहीं कि आप लाइटली लेके निकल गए, क्योंकि हम वो चीज़ को सिर्फ लाए हैं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो, वो चीज़ें ज़रूरत की नहीं जो कि बिना मतलब का बेसलेस चीज़ें आपको हम दे दें और आपका टाइम को ख़राब करें। नहीं भैया, आपके पास भी आपको टाइम है, आप उसको रिवीजन में यूज़ कर सकते हैं। मेरा जो वीडियो में आपको चाहिए प्रॉपर गाइडलाइन, प्रॉपर एक लाइन, एक रास्ता, एक प्रॉपर रेल दे दें कि उस पर आप ट्रैक पर आप प्रॉपर क्या कर सकें, रन कर सकें। आपको ट्रैक नहीं मिलेगा तो आप क्या करेंगे, आप डी रेल हो सकते हैं। डी रेल का मतलब होता है ट्रेन का पटरी से उतर जाना। आप ट्रेन हैं, आपको ट्रैक दे दिए हैं, आप उस पर दौड़िए, भागिए, जितना स्पीड भागना है वंदे भारत के स्पीड से भागिए। पर आपको करना क्या है, जो हम स्ट्रेटजी बना के आपको दे रहे हैं वीडियोस में, आप उस पर ज़रूर काम करिए। देखते हैं कि जब हम मेंस पढ़ाने लगते हैं तो आप लोगों को प्रॉब्लम चालू हो जाता है, रिस्पॉन्ड आना बंद हो जाता है। मेंस जहां हम बोले तो आपको ऐसा लगता है कि भाई क्या दे रहा है। मेंस जब भी पढ़ाते हैं तो मेरा वीडियो में आप जाके देखिए, मेंस वाला जहाँ जहाँ बताएं, जैसे इकोनॉमिक्स का बता रहे हैं, कोटा का बताए हैं, क्या रिस्पॉन्ड रहा है। पीटी वाला में बस ज़बरदस्ती कोशिश कर रहे हैं। भाई आपको दोनों लेके चलना पड़ेगा। देखिए इंटरव्यू में मेरा 50 मार्क्स आया है, आप बोलिएगा कभी कभी कि आप इंटरव्यू से रिलेटेड कुछ चीज़ बता रहे हैं तो क्यों बोलते हैं? क्योंकि तैयारी स्पेसिफिक इंटरव्यू का नहीं होता है। ये बात भी आप ध्यान में रखिएगा, स्पेसिफिक तैयारी इंटरव्यू का नहीं होता है। जब आप तैयारी के दौरान रहते हैं, आपका पर्सनालिटी डेवलपमेंट, आपका आई कॉन्टैक्ट, आपका पोस्चर, बॉडी लैंग्वेज, ठीक है, उसके बाद ड्रेस कोड, ये सारी चीज़ें मैटर करती है। मैं जब भी वीडियो में बनाता रहूँगा तब तब आपको उन सब चीज़ों को बताता रहूँगा। वो सब चीज़ें को आप ज़रूर एनालाइज करिए, अपने लाइफ में उसको उतारिए। अगर आप उसको उतारेंगे तो आ, तो ही आपको वहाँ तक जाने में प्रॉब्लम नहीं होगा। नहीं तो लास्ट समय में क्या होगा कि आप स्पेसिफिक जब रिटर्न कर लिए हैं, पीटी निकल गया, मेंस निकल गया, इंटरव्यू का तैयारी कर रहे हैं, भाई कांड हो जाएगा, इसको स्पेसिफिक करने लगिएगा तो। तो मेरा कहने का तात्पर्य ये था, आपको ये टारगेट करना है कि अनरिजर्व में अपने आप को मैं कैसे पहुंच पहुंचाऊं ताकि आपका रैंक आए। और रैंक कैसे डिसाइड होगा? रिटर्न पे। ये बहुत ज़्यादा मैटर नहीं करेगा, सौ नंबर में पचास नंबर भी आया, पास हो गया ना, फिफ्टी परसेंट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन यहाँ अगर आप धांसू नंबर ले आते हैं, ठीक है, तो आपका जो चॉइस वाला है ना पोस्ट, वो मिल जाएगा। और चॉइस वाला पोस्ट अगर आपको मिलता है तो आपको वो जो मज़ा है ना, वो आपको कोई मज़ा नहीं दे सकता है। हाँ कि मैं डीएसपी बन गया हूँ या मैं प्रशासनिक अधिकारी बन गया हूँ, ठीक है, ये आपको जो मज़ा देगा वो आपको कोई भी चीज़ मज़ा नहीं देगा। भाई नीचे से लटक भटक के पहुँचे हैं, कोई मैटर नहीं करता है। लटकने के बाद तो वही हुआ ना कि किसी तरह से दे दिए, धके ठेल धकेल के, वो होता है ना एक टर्म यूज़ किया जाता है, वो नहीं होना चाहिए। कोशिश यही चीज़ हमेशा बना के रखिएगा।